Hello students, welcome to Magnet Brains. मैं रूपाली वर्मा। आज हम पढ़ने जा रहे हैं अपनी class 12 की हिंदी बुक आरोह भाग दो का बारहवां अध्याय। बारहवां अध्याय जो है वो है bazar darshan, लिखित है जैनेन्द्र कुमार जी द्वारा। ये एक निबंध के तौर पर हमारे सामने रखा गया है पाठ कि किस तरीके से हम बाजार जाते हैं, पैसे फालतू में भी कभी-कभी खर्च कर देते हैं, सोचते कुछ है, कुछ सोच के नहीं जाते तो फालतू का सामान ले आते हैं। कभी-कभी कुछ लोग जो एकदम संयमी होते हैं, जिन्हें पता है कि उन्हें क्या लेना है, वो बाजार जाते हैं, वही लाते हैं। तो ये सब बहुत तरह-तरह के आपको उदाहरणों के जरिए जैनेन्द्र कुमार जी हमें यहाँ पर समझाएंगे। तो चलिए सबसे पहले शुरू करते हैं इस पाठ का प्रतिपाद्य, मतलब कि इस पाठ में क्या-क्या चीजें हम देखेंगे ये हम पहले देखते हैं। bazar darshan निबंध में गहरी वैचारिकता व साहित्य के सुलभ लालित्य का संयोग है। मतलब bazar darshan जो पाठ है ये निबंध के तौर पर एक बहुत ही वैचारिक दर्शन है। आप विचार करिए कि ये, ये सब चीजें वाकई हमारे साथ, अभी हम जब पाठ पढ़ेंगे तो आप ये देखेंगे कि ऐसा हम लोग के साथ होता है, मगर हम लोग कभी ध्यान नहीं देते। ये सब चीजें सभी के साथ होती हैं। तो बहुत ही जब हम इसको इतना वैचारिक दर्शन मतलब किया जाएगा, इतना विचार विमर्श कर, विचार करने के बाद इस निबंध को लिखा गया है कि इसने साहित्य में चार चांद लगा दिए। कई दशक पहले लिखा गया लेख आज भी उपभोक्तावाद व बाजारवाद को समझाने में बेजोड़ है। बहुत समय पहले लिखा गया, लेकिन तब भी बाजार क्या है और लोग जो वहां पर जाते हैं खरीदने के लिए और जो बेचते हैं, वो उन सब चीजों पर एकदम सटीक बैठता हुआ ये पाठ है। जैनेन्द्र जी अपने परिचितों मित्रों से जुड़े अनुभव बताते हुए ये स्पष्ट करते हैं कि बाजार की जादुई ताकत मनुष्य को अपना गुलाम बना देती है। यदि हम अपनी आवश्यकताओं को ठीक ठाक समझकर बाजार का उपयोग करें तो उसका लाभ उठा सकते हैं। इसके विपरीत बाजार की चमक दमक में फंसने के बाद हम असंतोष, तृष्णा और ईर्ष्या से घायल होकर सदा के लिए बेकार हो सकते हैं। तो कहने का उनका यहाँ मतलब है कि उन्होंने अपने परिचितों, जानने वालों के माध्यम से बहुत तरह तरह की चीजें हमारे सामने रखी। तो यहां पर यह चीज बताया गया है कि हम बाजार के लोभ में फंसते हैं तो हमारे साथ क्या होता है, अगर हम नहीं फंसते तो हमारे साथ क्या होता है। तो ये चीजें फंस जाते हैं तो कभी-कभी हम ईर्ष्या, तृष्णा, लोभ से त्रस्त हो जाते हैं। हमें जो सामान लाते हैं हमें उनको देखने की इच्छा भी नहीं करती बाजार से, जब हम इस कुंठा से ग्रसित होते हैं। इस क्रम में उन्होंने केवल बाजार का पोषण करने वाले अर्थशास्त्र को अनीति शास्त्र बताया है। तो इस पाठ में बाजार में जो का बाजार क्या है, बाजार का पोषण क्या है, बाजार क्या लेता है, वो लेता है अर्थ। अर्थ मतलब हमसे पैसा लेता है। तो ये कैसे आता है? अर्थशास्त्र। एक तरीके से हमारे अर्थशास्त्र को बिगाड़ देता है, अनीति शास्त्र में बदल देता है। जो एक नीति है सही तरीके से खरीदारी करने के लिए, ये उसमें बदल देता है। तो ये एक हमारे सामने एक छोटा सा रखा गया था पाठ का, कि इसके अंतर्गत हम क्या-क्या पढ़ेंगे। अब हम शुरू करते हैं इस पाठ का सारांश कि इस पाठ में हमारे सामने क्या रखा गया है। लेखक अपने मित्र की कहानी बताता है। एक बार वे बाजार में मामूली चीज लेने गए, परंतु वापस बंडलों के साथ लौटे। लेखक के पूछने पे उन्होंने पत्नी को दोषी बताया। लेखक के अनुसार पुराने समय में पति इस विषय पर पत्नी की ओट लेते थे। इसमें मनी बैग अर्थात पैसे की गर्मी की विशेष भूमिका अदा करता है। पैसा पावर है, परंतु उसे प्रदर्शित करने के लिए बैंक बैलेंस, मकान, कोठी आदि इकट्ठा किया जाता है। तो अब यहाँ पर क्या बताया कि एक मित्र थे हमारे, गए सामान लेने के लिए, एक छोटा सा सामान, लेकिन लौटे तो बहुत सारे बंडल बैग्स उनके हाथ में थे। पूछा भाई ये क्या है, तो उन्होंने बोला पत्नी जी साथ थे, पत्नी साथ थी इसलिए इतना सब जो लेने गए थे वो तो छोड़िए, उसके अलावा बहुत कुछ आ गया। तो इसके लिए एक, उनका मानना था हमारे लेखक का कि पति जो है खरीदते खुद हैं लेकिन नोट ले लेते हैं पत्नियों की, पीछे छिप जाते हैं, भाई पत्नी जी ने खरीद लिया। लेकिन यहाँ पर जो मेन भूमिका निभाई वो मनी बैग था। मनी बैग यानी कि आपका पर्स, आपके पर्स में कितने पैसे हैं आप उसी हिसाब से खरीदेंगे। हम्म, अब पैसा कैसे प्रदर्शित हो, हमारे बैंक बैलेंस जो होता है वो कैसे प्रदर्शित होगा? सिंपल सी चीज है, हम उसको बैंक भाई पासबुक लेके हर किसी को दिखाएंगे मेरे बैंक में इतना पैसा इतना पैसा है, सुनो ये दिखाया जाता है आपकी मकान, आपने कितना मकान कितना बड़ा खरीदा, गाड़ियां हैं, जो कुछ भी, ये चीज शो करता है कि आपके घर की पारिस्थितिक क्या है, आर्थिक आर्थिक स्थिति आपकी क्या है, ये शो करता है। पैसे की परचेजिंग पावर के प्रयोग से पावर का रस मिलता है, यानी कि पैसा से हम हर चीज खरीदने के लिए पैसे को और बल मिलता है। हम पैसा लेकर जा रहे हैं तो हम जितनी चीजें खरीद रहे हैं पैसे को, पैसे के बल पे ही तो खरीद रहे हैं, तो इसको किसको बल मिल रहा है? पैसे को बल मिल रहा है। लोग संयमी भी होते हैं, कुछ लोग होते हैं भाई बाजार में जाके बस सब कुछ खरीद लेते हैं, जैसे उनके एक मित्र ने किया, लेकिन कुछ लोग संयमी होते हैं, मतलब बाजार गए तो जितना है उतना ही खरीदेंगे। वे पैसे को जोड़ते रहते हैं तथा पैसे से जुड़ा होने पर स्वयं को गर्वीला महसूस करते हैं। मित्र ने बताया कि सारा पैसा खर्च हो गया। मित्र की अधिकतर खरीद परचेजिंग पावर के अनुपात से आई, ना कि जरूरत की। तो अब क्या हुआ, जो लोग संयमी होते हैं वो पैसे को जोड़ते हैं और जोड़ने पर गर्व महसूस करते हैं। जो लेखक के मित्र बाजार गए थे सामान लेने के लिए, उन्होंने मनी बैग पूरी तरीके से खाली हो गया। ठीक है, तो यही चीज उन्होंने दिया। अधिकतर परचेजिंग का अनुपात कहां से आया कि जरूरत से, मतलब पूरा पैसा खाली हुआ तो परचेजिंग पावर कहां से आई? जो उन्होंने सामान खरीदा उससे नहीं, उनकी जरूरत तो पूरी नहीं हुई, जो लेने गए थे वो तो लाए नहीं, फालतू का सामान लेके आए, तो परचेजिंग पावर यहां पर इस्तेमाल नहीं हो पाई, मतलब पैसे का सही इस्तेमाल नहीं हो पाया।
लेखक कहता है फालतू चीज की खरीद का प्रमुख कारण बाजार का आकर्षण है। अब वो कहते हैं कि हम बाजार जाते हैं, फालतू चीज खरीद के लेके आते हैं, तो उसका कारण क्या है? कारण है बाजार का आकर्षण होना। आजकल की दुकानें कैसी कि तुम सजा के सुंदर करके रखी जाती है, अगर लोग लेने भी कुछ और जाएं तो किसी दुकान में और घुस जाते हैं, वहां से कुछ और सामान लेके चले आते हैं। तो यही होता है आकर्षण। मित्र ने इसे शैतान का जाल बताया। तो मित्र जो उनके थे भाई आकर्षण में फंस गए, तो उन्होंने बोला भैया ये तो शैतान का जाल, इस आकर्षण में फंस के हमारे तो सारे पैसे खत्म हो गए। यह ऐसी सजा होती है कि बेहया ही इसमें फंसता है। बाजार अपने रूप जाल में सबको उलझाता है, इसके आमंत्रण में आग्रह नहीं है। ऊंचे बाजार का आमंत्रण मूक होता है, यह इच्छा जगाता है, हर आदमी को चीज की कमी महसूस होती है। चाह और अभाव मनुष्य को पागल कर देता है। असंतोष, तृष्णा, ईर्ष्या से मनुष्य सदा के लिए बेकार हो जाता है। अब उन्होंने बोला ये जो आकर्षण है इसमें बेहया लोग फंसते हैं, जो हया वाले होते हैं इस आकर्षण में नहीं फंसते। हया बेहया का मतलब यहां पर बेशर्म या शर्म वाला नहीं है व्यक्ति है कि आपके दिमाग में क्या चीज है। आपके पास पैसा है, आप बाजार गए हैं तो आपको ये चीज पता है कि आपको ये लेनी है। अगर आप संयमी हैं तो उस दुकान तक जाएंगे और अपना जरूरत का सामान लेकर चले आएंगे। मगर आप संयमी नहीं हैं, पैसा आपके पास है और आपका दिमाग खाली है, आपने प्लानिंग नहीं करी कि आपको क्या लेना है, तो नतीजा क्या होगा, आप इस आकर्षण में फंस जाएंगे और आपको लेना कुछ होगा और आप लेकर कुछ चले आएंगे। और जब घर लौट कर आएंगे तो आप बाद में पछताएंगे, हमने तो पैसे फालतू में खर्च कर दिए, हमें लेना कुछ था और हम लेके कुछ चले आए। तो तब उस समय जो चीजें होंगी वो आपको ज्यादा परेशान करेंगी, क्योंकि अक्सर सामान ऐसा आ जाता है जो हमारी जरूरत का नहीं होता है। तो उस समय हमको परेशानी होती कि ये तो हमें जरूरी थे, ये चीजें तो हम लाए नहीं, हम फालतू की चीज ले आए। तो ये चीज ज्यादा परेशान करने वाली होती है। लेखक का दूसरा मित्र दोपहर से पहले बाजार गया और शाम को खाली हाथ वापस आ गया। अब एक मित्र तो, तो गए थे लेने कुछ गए और लेके बहुत कुछ आ गए, मगर एक मित्र के जरिए वो दूसरा बता रहे हैं कि वो गए लेने गए बाजार, सुबह से शाम तक रहे लेकिन तब भी खाली हाथ चले आए। पूछने पर बताया कि बाजार में सब कुछ लेने योग्य था परंतु कुछ भी नहीं ले पाया। एक वस्तु लेने का मतलब था दूसरी छोड़ देना। अगर अपनी चाह का पता नहीं तो सब और की चाह हमें घेर लेती है। ऐसे में कोई परिणाम नहीं होता। बाजार में रूप का जादू है, यह तभी असर करता है जब जेब भरी हो तथा मन खाली। यह मन व जेब के खाली होने पर भी असर करता है। खाली मन को बाजार की चीजें निमंत्रण देती हैं, सब चीजें खरीदने का मन करता है। अब क्या हुआ, जो उनके मित्र थे वो गए, सुबह से लेकर शाम तक रहे मगर खाली हाथ आए। भाई पूछे भाई आप कुछ तो लाए नहीं इतनी देर बाजार में, कहते वहां पे तो सब कुछ बहुत अच्छा था, सब लेने का मन कर रहा था, अगर एक चीज लेता तो एक छोड़ देता, इसलिए मैंने किसी को चीज को छोड़ना नहीं चाहता था, इसलिए मैंने कुछ भी नहीं लिया। तो उनका कहने का मतलब था मैं छोड़ना कुछ नहीं चाहता था, मेरा मन कर रहा था मैं सब कुछ ले लूं, मगर सब कुछ ले नहीं सकता था, इसलिए मैंने कुछ भी नहीं लिया। किसी को भेदभाव नहीं कि मैंने ये लिया वो नहीं लिया, मैं सब कुछ छोड़ के चला आया। तो यहां पर उन्होंने ये बताया कि ये बाजार का जादू कब काम करता है। काम करता है जब जब हमारी जेब भरी हो और मन खाली। उस स्थिति में इस आकर्षण में हम बड़ी जल्दी फंसते हैं, क्योंकि हम हमको पता है हमारी जेब में पैसा है, लेकिन हम कोई प्लानिंग करके नहीं गए। जैसे मतलब है हम जब बाजार जाते हैं तो हम एक लिस्ट तैयार करते हैं, हमें ये ये सामान लेना है। अगर हम उस लिस्ट को तैयार किए बगैर चले जाएं, हमारे बैग में पैसे हों, तब उस परिस्थिति में हम उस आकर्षण में फंस जाएंगे और हम चीजें ले लेंगे और बाजार का जादू हम पर काम कर जाएगा। लेकिन बाजार का जादू उस परिस्थिति में भी काम करता है जब हमारी जेब भी खाली हो और मन भी खाली हो। उस परिस्थिति में हम खरीद तो नहीं पाते, लेकिन आकर्षण में मुग्ध होकर हम पूरा दिन समय जरूर बिता देते हैं, जैसे इनके दोस्त ने किया। उन्होंने खरीदा कुछ नहीं, लेकिन उस आकर्षण के चक्कर में अपने पूरे दिन का समय जरूर खर्च कर दिया। तो ये भी एक आकर्षण में फंसने का तरीका था, भाई आप पैसे नहीं खर्च करे तो समय तो खर्च किया ना आपने, तो ये भी आकर्षण में फंसे। मतलब जेब भी खाली मन भी खाली, लेकिन तब भी हम आकर्षण में फंस गए। तो अब यहाँ कहते हैं जादू उतरते ही फैंसी चीजें आराम नहीं खलल सी डालती प्रतीत होती हैं। अब जैसे ही बाजार का जादू उतरता है तो जो चीजें हम अच्छी लेकर आए हैं अब वो हमको बहुत ही बुरी दिखाई देने लगती हैं। इससे स्वाभिमान अभिमान बढ़ता है। जादू से बचने का एकमात्र उपाय यह है कि बाजार जाते समय मन खाली ना रखा रखना। मन में लक्ष्य हो तो बाजार आनंद देगा, वह आपसे कृतार्थ होगा। बाजार की असली कृतार्थता आवश्यकता के समय काम आना है। मन खाली रखने का मतलब है मन बंद नहीं करना। शून्य होने का अधिकार बस परमात्मा का है, जो सनातन भाव से संपूर्ण है। मनुष्य अपूर्ण है, मनुष्य इच्छाओं का विरोध नहीं कर सकता। यह लोभ को जीतना नहीं बल्कि लोभ की जीत है। अब क्या होता है, जब वो चीजें हमें खलल डालती हैं, हमें परेशानी देती हैं जो हम ले आए, तो उस परिस्थिति में उन्होंने क्या बोला, बाजार जाते समय अगर इस जादू को असर हमें नहीं होने देना तो अच्छा है हम अपने मन को खाली ना रखें। मन को खाली ना रखने का तात्पर्य यह है कि हमेशा प्लान करके जाएं हमें करना क्या है। ये चीज मस्ट होती है बाजार जाते समय। अब अगर हमने लक्ष्य निर्धारित कर लिया तो बाजार हमें मजा देगा। अब मजा कैसे देगा, मान लीजिए सपोज आप आपने ये डिसाइड किया है कि आज हम अपने एक लिए एक ड्रेस लेंगे, आपका बजट लिमिटेड है, ठीक है, कि इतने हम इतने तक ही एक ड्रेस लेंगे।
अब उस लिमिटेशन में फंसने पे आपका ये होगा कि इसके अंतर्गत हमें एक ड्रेस लेनी है, तो आप उस जादू में फंसेंगे नहीं, मतलब आप जो चीज है उसी में वैरायटी देखेंगे, अच्छे से अच्छी चीज लेने की कोशिश करेंगे। तो यहां पर क्या हुआ, मन खाली नहीं है तो आप जो डिसाइड करके गए थे वही चीज सबसे अच्छी लेकर आएंगे बाजार से। लेकिन अगर आप डिसाइड करके नहीं गए तो आपको लेनी चार ड्रेसेस थी, आप लेकर एक आओगे लेकिन बेकार की लेकर आओगे और पैसे बहुत सारी खर्च करके लेके आओगे। तो वही उन्होंने बोला, इस बाजार का काम है कृतार्थ करना, यानी कि हम जो चीज लेकर आए उस पे हमें गर्व होना चाहिए। तो उसके लिए जरूरी है आपका मन भर कर जो है बाजार में पहुंचना। ये चीज में बताइए। मगर क्या होता है, अक्सर मनुष्य के अंदर इच्छाएं तो होती हैं, ऐसी तो किसी के अंदर नहीं होती कि भाई इच्छाएं नहीं होंगी, इच्छाएं सभी की होती है, लेकिन इच्छाओं को संयम करके हमें कर चलना होता है। अगर हमने संयम नहीं किया तो बाजार के लोभ में फंस जाएंगे, तब क्या होगा, लोभ की जीत होगी, मतलब लालच की जीत होगी, आपकी जीत नहीं होगी कि हम ये सब खरीद लाए, हम बहुत अच्छा किया। उस समय लालच की जीत होती है, आपकी नहीं। मन का बलात् बंद करना हठ योग है, यानी कि मन को हम बलपूर्वक बंद नहीं कर सकते, ये बहुत मुश्किल होता है। वास्तव में मनुष्य को अपनी अपूर्णता स्वीकार कर लेनी चाहिए। सच्चा कर्म सदा इस अपूर्णता को स्वीकृति के साथ होता है। मतलब हमें अपनी कमजोरी महसूस, मतलब इस चीज को एक्सेप्ट करना चाहिए और उस एक्सेप्टेंस के बाद हमें क्या होता है, हम उस कमजोरी पे वर्क करने लगते हैं कि हम बाजार जाते हैं उसके लोभ में फंसते हैं, हमारी कमजोरी है, तो उस कमजोरी को हम अगर एक्सेप्ट कर लें तो हम संयमी बन सकते हैं, क्योंकि तब हम अपनी कमजोरी जब एक्सेप्ट करते हैं तो उस पर हम काम करना शुरू कर देते हैं। अतः मन की सुननी चाहिए क्योंकि वह भी उद्देश्य पूर्ण होता है। मतलब संयमी मन की सुनने पे हमें हमेशा लाभ होगा। मन मन माने पन की छूट नहीं देनी चाहिए, मतलब माने लेकिन वो अपनी मन की करे इसकी छूट नहीं देनी चाहिए। वो हमारे दिमाग की सुनते रहना, ऐसा ना हो कि हमारा दिमाग सोचना बंद कर दे, हम सिर्फ मन की सुनने लगे, नहीं, उस मन पे भी हमारे दिमाग का कंट्रोल होना चाहिए। लेखक के पड़ोस में जो व्यक्ति रहते हैं वह लंबे समय से चूरन बेच रहे हैं, भगत जी उनका नाम सरनाम है। मतलब एक चूरन बेचते हैं, उनका सरनाम क्या है, भगत जी। वे प्रतिदिन छह आने पैसे से अधिक नहीं कमाते। वे अपना चूरन थोक व्यापारी को नहीं देते और ना ही पेशगी ऑर्डर लेते थे। छह आने पूरे होने पे वे बचा चूरन बच्चों में मुफ्त बांट दे देते। वह सदा स्वस्थ रहते थे, उन पर बाजार का जादू नहीं चल सकता था। वे निरक्षर थे, बड़ी बड़ी बातें जानते थे, उनका मन अडिग रहता था। पैसा भीख मांगता है कि मुझे ले लो, वह निर्मम व्यक्ति पैसे को अपने आहत गर्व से बिल, बिलखता ही छोड़ देता। पैसे में व्यंग शक्ति होती है। पैदल व्यक्ति के पास से धूल उड़ाती मोटर चली जाए तो व्यक्ति परेशान हो उठता है।
वह अपने जन्म तक को कोसता है, परंतु यह व्यंग चूरन वाले व्यक्ति पर कोई असर नहीं करता। लेखक ऐसे बल के विषय में कहता है, यह कुछ अपर जाति का तत्व है, कुछ लोग इसे आत्मिक, धार्मिक और नैतिक कहते हैं। अब उन्होंने फिर अपने पड़ोस में रहने वाले एक व्यक्ति का उदाहरण देते हुए समझाया। वो व्यक्ति है भगत जी, चूरन बेचते हैं, प्रतिदिन छह आने का चूरन बेचते और जैसे ही उनके हाथ में छह आने आ जाते और उनके पास वो चूरन बच जाता, वो सारा बच्चों में फ्री में बांट देते, उसका पैसा नहीं लेते। उनके पास बहुत से लोगों का ऑर्डर होते, कभी ऑर्डर नहीं लेते, कुछ नहीं देते, कभी किसी को नहीं देते, खुद बनाते खुद बेचते। छह आना आने के बाद में वो किसी से कोई पैसा नहीं लेते। अब यहां पर इस व्यक्ति पे क्या है, संयमी व्यक्ति है, जादू नहीं चला, पैसा उसके सामने भीख मांग रहा है कि मुझे ले लो, मगर वो पैसा नहीं लेता। तो ऐसे व्यक्ति क्या होते हैं, बहुत ही धार्मिक और नैतिक, जो अपने आप पे कंट्रोल कर सके। तो यहां पर पैसा उनके सामने गिड़गिड़ा रहा है कि मुझे ले लो, लेकिन वहां पर वो उसे नहीं लेते। हमारे साथ क्या होता है, कभी जैसे हम सड़क पर जा रहे हैं, हमारे बगल से एक बहुत अच्छी गाड़ी जो है धूल उड़ाते हुए निकल जाए तो हम कोसने लगते हैं, यार हम कहाँ पैदा हो गए, पैदल चल रहे हैं, रिक्शे में धक्के खा रहे हैं, ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं, ये लोग देखो कितनी अच्छी मोटर गाड़ी में जा रहे हैं। तो यहाँ पर हम कोस रहे हैं, लेकिन ये कोसना उन भगत जी के ऊपर कोई असर नहीं करता। जा रही है गाड़ी, जाने दो। क्यों? क्योंकि उन्होंने अपने मन को अपने वश में कर रखा है। लेखक कहता है, जहां तृष्णा है, बटोर रखने बटोर रखने की स्पर्धा है, वहीं उस बल का बीज नहीं है। संचय की तृष्णा और वैभव की चाह में व्यक्ति की निर्बलता ही प्रमाणित होती है। अब कहते हैं कि ये निर्बलता शुरू कहां से होती है? ये होती है संचय की प्रवृत्ति से, यानी कि हम किसी चीज को लाएं और इकट्ठा कर लें। जैसे हमारे साथ में होता है, कुछ खाने का सामान लेकर आए, अब आज नहीं हम कल खाएंगे, भी ये हम परसों खाएंगे, ये हम नरसों खाएंगे, तो ये संचय की प्रवृत्ति है। इसमें क्या हुआ, हमें फालतू का खर्च किया, लेकिन ये चीज नहीं होनी चाहिए, क्योंकि यहीं से इस लोभ का बीज पड़ता है। यानी कि जो हम फालतू के खर्च करते हैं, फिजूल खर्ची करते हैं, ये बीज यहीं संचयन से ही शुरू होता है। वह मनुष्य पर धन की और चेतन पर जड़ की विजय है। एक दिन बाजार के चौक में भगत जी व लेखक की राम राम हुई। अब इसको कैसे वो समझा रहे हैं देखिएगा। उनकी आंखें खुली थी, वे सबसे मिलकर बात करते हुए जा रहे थे, लेकिन वे भौचक्के नहीं थे और ना ही वे किसी प्रकार से लाचार थे। भांति भांति इसके बढ़िया माल से चौक भरा था, किंतु उनको मात्र अपनी जरूरत की चीज से मतलब था। वे रास्ते में फैंसी स्टोरों को छोड़कर पंसारी की दुकान से अपने काम की चीजें लेकर चल पड़ते हैं।
अब उन्हें बाजार शून्य लगता है, फिर चांदनी बिछी रहती हो या बाजार के आकर्षण बुलाते रहें, वे उसका कल्याण नहीं चाहते। अब इन्होंने इसे कैसे माध्यम में बताया? उन्होंने बताया कि एक बार लेखक और उनके वो चूरन भेगने बेचने वाले जो उनके पड़ोसी थे भगत जी, वो बाजार में मिल जाते हैं। दोनों के आमने सामने रामदुआ रामदुआ सलाम होती है, आया होते हैं, सब कुछ होता है, वो चले जाते हैं। बाजार पूरी तरह सजा हुआ है, सब कुछ है, लेकिन भगत जी भौचक्के नहीं, अरे ये इतना अच्छा है, इतना अच्छा, ये ले लेते वो ले लेते, नहीं ऐसा नहीं था। वो चुपचाप शांति से चले जाते हैं। सारा चौक बाजार बढ़िया बढ़िया सामानों से भरा है, कोई मतलब नहीं उनको। वो सीधे पंसारी की दुकान पे जाते हैं, वहां से अपने मतलब का सामान लेते हैं और चुपचाप वापस चले जाते हैं। कहीं बाजार में वो नहीं रुकते, कुछ नहीं होता। तो ये क्या था, आप चाहे जितना आकर्षण दे लो, उनका मन भरा था, उन्हें पता था कि उनको क्या लेना है। वो बाजार गए, वो लिया और चले। इसके अलावा पूरा बाजार उनके लिए शून्य था, कुछ नहीं था। पूरे बाजार में कुछ भी उन्हें कुछ मतलब नहीं, पूरा बाजार उनके लिए शून्य था। लेखक का मानना है कि बाजार की सार्थकता वह मनुष्य देता है जो अपनी जरूरत को पहचानता है, जो केवल परचेजिंग पावर के बल पर बाजार को व्यंग दे जाते हैं। वे ना तो बाजार से लाभ उठा सकते हैं और ना उस बाजार को सच्चा लाभ दे सकते हैं। वे लोग बाजार का बाजारूपन बढ़ाते हैं। तो कहने का उनका यहाँ पर मतलब है कि बाजार को सार्थकता मतलब सही मायने में बाजार को बाजार वो व्यक्ति बनाते हैं जो इसके आकर्षण में नहीं फंसते। जो आकर्षण में फंस गए उसको उन्होंने तो बाजार को बाजारूपन में दे दिया। अगर हम आकर्षण में नहीं फंसेंगे तो हम अपनी जरूरत का सामान लेंगे, खुद भी खुश रहेंगे, बाजार से भी हमने कुछ खरीद लिया उसको भी संतुष्टि दे दी। लेकिन बाजार को बाजारूपन तब मिलता है जब अंधाधुन बगैर कुछ सोचे समझे हम परचेजिंग करने लगते हैं। तो ये हो जाता है बाजार के ऊपर लुट मरने का कार्य, तो उसी से हमको बचना है। ये कपट को बढ़ाते हैं जिससे सद्भाव घटता है। सद्भाव नष्ट होने से ग्राहक और बेचक रह जाते हैं। वे एक दूसरे को ठगने की घात में रहते हैं। ऐसे बाजारों में व्यापार नहीं, शोषण होता है। कपट सफल हो जाता है तथा बाजार मानवता के लिए विडंबना है और ऐसे बाजार का पोषण करता है जो उसका शास्त्र बना हुआ है। वह अर्थशास्त्र सरासर आधा है, वह मायावी शास्त्र है, वह अर्थशास्त्र अनैतिक शास्त्र है। तो इस तरीके के बाजार जहां के बाजारूपन पे हम लोग लुट जाते हैं, वो बाजार हमें जो है अर्थशास्त्र या नीति शास्त्र नहीं, वो अनीति शास्त्र में तब्दील करता हुआ दिखाता है, क्योंकि उसका बाजारूपन हम पर सवार हो चुका होता है और तब हम अपनी नीति बिगाड़ चुके होते हैं। अब हमारी नीति बिगाड़ने का मतलब क्या है कि हमारे पैसों की केमिस्ट्री बिगड़ जाती है। जहां हमें खर्च करना चाहिए वहां ना खर्च करके हम फालतू की चीजों पे खर्च करने लगते हैं। तो नतीजा हमारा क्या होता है कि हमारा जो बजट है वो बिगड़ता है। तो ये शास्त्र यानी कि बाजार पर फिदा हो जाने की जो नीति होती है ये अनैतिक शास्त्र में बदल जाती है। तो उनका पूरे जो पार्ट का जो सार निकलता है यही है कि हमें बाजार के बाजारूपन से अपने आप को बचाना है, और इससे बचने का तरीका है कि अपने मन को हमेशा भर के बाजार के अंदर कदम रखिए। जैनेन्द्र जी ने ये जो हमको ये पाठ हमारे सामने प्रस्तुत किया, बहुत ही अच्छे तरीके से समझिएगा इसको, क्योंकि ये हम सभी के साथ घटित होता है, मेरे साथ भी बहुत बार घटित होता है। तो इस पाठ को समझिए और अपने आप को थोड़ा संयमी बनाइए ताकि आप फालतू की चीजें ना खरीद सके बाजार से। तो इस तरीके से इस पाठ का सार हम यहीं पे खत्म किया। इसके अलावा बहुत से चैप्टर, बहुत से सब्जेक्ट्स में आपको प्रॉब्लम होती है कि हम कहाँ ढूंढे, कहाँ पढ़ें। इसके लिए करना कुछ नहीं है, आपको जाना है हमारी वेबसाइट magnetbrains.com पे। जब आप इसको ओपन करेंगे तो आपके सामने जो पेज आएगा उसमें सारी क्लासेस मेंशन है आपके ट्वेल्थ से लेकर फर्स्ट तक के। तो आपको जिस भी क्लास का स्टडी करनी है कोई भी, तो आपको उस क्लास पे क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके सामने उस क्लास के सभी सब्जेक्ट्स आ जाएंगे। आपको जो भी सब्जेक्ट में डाउट है आप उस पर क्लिक करेंगे, जहां पर ये दिया है क्लिक करते ही आपके सामने उस उस सब्जेक्ट के सारे चैप्टर्स, सारी बुक्स जो भी चल रही हैं, जो भी जितने भी चैप्टर्स हैं वो सब आ जाएंगे। तो जिस भी चैप्टर को आपको पढ़ना है ओपन करिए, उसको ओपन करेंगे, चैप्टर को क्लिक करते ही आपके सामने उस चैप्टर के अंदर के सभी टॉपिक आएंगे। तो जिस भी टॉपिक में आपको डाउट है या आप समझना चाहते हैं, कुछ भी है, आप उसे क्लिक करिए, वीडियो स्टार्ट, और अपने सभी डाउट्स को क्लियर करिए। तो इस तरीके से आपकी स्टडी आपके लिए बहुत ही आसान बन जाएगी। बस आपको करना क्या है, इतना ही कि आपको हमारी वेबसाइट पे जाना है। साथ ही एक छोटा सा काम और, आपको हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना है। तो इस तरीके से आप अपनी स्टडी भी बहुत ही आसानी से कर पाएंगे। Thank you for watching, bye bye.